इस्रेल ने इरान की सीरिया वाली फैक्टरी के परखच्चे उड़ा दिये हैं पहली हेलिकॉप्टर से कमांडो उतारे, फैक्टरी के गाड को मा डाला, इरानी आफिसर को उठा ले गए उसके बाद मिसाइल से फैक्टरी को तहस नहस कर दिया, अब इस्रेल चुप है और इरान बदले की आग में जल रहा है दुनिया इभर की एक्सपर्ट इस बात की आशेंका जाहिद कर रहे हैं कि जिस तरह से अपने दो आफिसर्स के मारे जाने पर इरान ने इस्रेल पर तीन सो ड्रोन और मिसाइल से हमला किया था, इरान इस बार भी कुछ ऐसा ही कर सकता है खामने की सुरक्षा दिवार धरवरा कर गिरी इस्रेल ने उड़ा दी इरान की मिसाइल फैक्टरी पहाड की खोँ में आईडी एफ का सबसे बड़ा आपरेशन इरान का स्लिपर सेल भी देखकर रह गया दंक इस्रेल इरान जंग पुरे जोरो पर है इस्रेली डिफेंस फोस हमाज के लड़ाकों को चुन चुन कर मार रही है एक जगह बरसा बारूत धूए में तबदील हो तब तक दूसरी जगह धमाखे से गाजा ही लूटता है ग्यारा महीनों से हमास लड़ाकों की तलाश में इस्रेल सिर्फ गाजा पर ही हमले नहीं कर रहा है तहरा, लिबनान, यमन, सिर्या को भी टार्गेट कर रहा है और हमास लड़ाकों की तलाश में कतर, काहिरा, संयुक्त अरब अमिराद से लेकर लंदा तक मुसाद के एजेंट फूल आउन एक्टिव हैं अब देख चुके हैं कि कैसे हमास चिफ इसमाईल हानिया को मुसाद ने इरान के घर में घुसकर मारा, मकसद सिर्फ हानिया की हत्या नहीं था समर्थन कर रहे इरान को चेताउनी थी इसराइल क्लियर कर चुका है कि हमास के खात्मे की राह में जो भी आएगा अपनी मौद का जिम्मेदार खुद होगा अब ताजा हमला सिर्या पर दीखिए सिर्या के मसफ शेत्र में मौझूद साइन्टिफिक रिसर्च सेंटर पर इसरेली डिफेंस फोस पहले एयर स्ट्राइक करती है यह इसलिए क्योंकि सिर्याई सेना यहां अपने अतिरिक्त सैनी को पूप नहीं भेज सके फिर ग्राउंड ऑपरेशन के लिए इसरेली कमांडो हेलिकॉप्टर से उतरते हैं कमांडो सेंटर के गार्ट को मारते हैं यहां मौझूद दो चार इरानी अफसरों को उठा ले जाते हैं सेंटर के यंत्रों और दस्तावेजों को भी अफसरों के साथ ले जाते हैं इसके बाद मिसाइल अटाइक से सेंटर को निस्तों नाभूत कर देते हैं एक्सियोस के मताबिक 2018 में हिजबुला और सीरिया के साथ मिलकर ये अंडरग्राउड फैक्ट्री बनाई गई इरान ने पहाड के अंदर इस फैसलिटी को बनाया ताकि इसरेली एयर स्ट्राइक से बचा जा सके मिसाइल फैक्ट्री को लिबनान सीमा के खरी बनाया गया था ताकि हिजबुला को आसानी से हत्यार पहुँचाया जा सके सिरियाई टीवी ने इस हमले का पूरा ग्राफिकल वीडियो बनाया है ये केमिकल लिसर्स सेंटर है जिसका इस्तेमाल इरान और सिरिया दोनों मिलकर करते हैं इस इलाके में अक्सर सिरियाई सरकार के अधिकारियों और इरानी रिवुलोशनरी गार्ट के अफसरों की मिटिंग होती है माना जा रहा है कि जिन इरानी अफसरों को इजरेली फोस ने अगवा किया है वो अलग-अलग चीजों के एक्सपर्ट है सिरिया के मस्यफ और हमा इलाके में इरान समर्थी तातंकी समूहों के लोग रहते ही ये हमला 9 सितंबर का है इस हमले से मसेफ और हमा इलाके के 10 बिल्डिंग ब्लॉक्स पुरी तरह से खत्म हो गए मिसाइल फैक्टरी पर अचानक हमले से सिरियाई गाट्स हैरान रहके कहा जा रहा है कि मसेफ और हमा का ये रिसर्च सेंटर असल में डोन्स और रॉकेट बनाने के काम आते थी इस्रेली सेना की ओर से की गई रेड पिछले कुछ वर्षों में इरान और सिरिया के खलाफ पहला ग्राउड ऑपरेशन है इस फैक्टरी की तबाही इरान सिरिया समित हिजबुला के लिए बड़ा जटका है क्योंकि यहां मिडियम रिंज की 60 मिसाईले बनाई जाती है रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि ओपरेशन को लेकर इस्रेली सरकार चुप है क्योंकि इस्रेल नहीं चाहता कि वो कुछ ऐसा कहे जिसे इरान या सिरिया भड़क जाए इस्रेल के इस उपरेशन में 15 मिलीटरी साइट्स को चार्गेट बनाया गया जिसमें 18 लोग मारे गये हैं और 37 लोग जखमी हुए हैं 7 अक्टूबर 2030 जब हमास ने इस्रेल में घुसकर 1200 लोगों का खतल कर दिया और 251 लोगों को बंधक बना लिया उसके बाद इस्रेल की और से ये अब तक के सबसे सहसिक मेशन में से एक है इस मेशन में इस्रेल ने अपनी और आने वाली मिसाईलों के सप्लाई लाइट भी काट दी रिपोर्ट के मताबक सिरिया में इस्रेल ने जहां रेट की वो एक अंडरगराउंड मिसाईल कार खाना है इस्रेल ने इसे नश्ट कर दिया अमेरिका और इसरेल के दावे के मताबिक ये मिसाइल फैक्टरी एरान ने बनाई थी इरान के विदेश मंत्राले ने हमले की निंदा की है रिपोर्ट के मताबिक इसरेल वाई उसेना की विश्ष्ष्ट एकाई शाल टैंग ने एर स्ट्राइक और रेड को अंजाम दिया यह उप्रेशन बेहद सवेदन शील था ऐसे में बाईडन प्रशासन को पहले ही इसकी सूचना दी गई थी अमेरिका ने इस उप्रेशन को कोई आपक्ती ने भी जटाई इसरेयल ने कई एर स्ट्राइक के जरिये पहले भी इरानी मिसाइल फैक्ट्यो को तबाह किया है सिरिया के मीडिया रिपोर्ट्स में दावा किया जा रहा है कि इसरेयल ने जहां हमला किया है वहां इरान और सिरिया मिलकर केमिकल हत्यार बनाते थी क्या होते हैं केमिकल हथियार Organization for the Prohibition of Chemical Weapons यानि OPCW के मताबिक केमिकल हथियार इतने खातक होते हैं कि ये पल भर में हजारों लोगों को मौद की नीन सुला सकते ही और साथ ही उन्हें अलग-अलग बिमारियों के प्रभाव से तिल तिल कर मरने को मजबूर कर सकते ही 2023 में केमिकल वेपन के वाच डॉग यानि OPCW ने घोशरा की थी कि अमेरिका आखरी देश था जिसके पास ये हथियार मौजूद थे और इन्हें नश्ट किया जा चुका है 1997 के केमिकल्स वेपन कन्वेंशन के मताबिक इसमें शामिल सभी देशों को सितंबर 2023 के आखर तक सभी केमिकल्स हत्यारों को नश्ट करना था इरान के सेंटर पर इसरेल के हमले के बाद ये भी सवाल उठ रहे हैं कि क्या इरान बैन के बावजूद केमिकल्स हत्यारों का प्रोड़क्शन कर रहा है यहां आपको कुछ सबसे खत्रनाक chemical हत्यार के बारे में जरूर जाना चाहिए नर्व एजिएंट सबसे घातक chemical हत्यार छोटी से डूस बलबर में जान ले सकती है चोकिंग एजिएंट दम घोटने वाला chemical हत्यार ब्लड एजेंट ब्लड सेल पर हमला करते हैं दम खोड़ देते हैं ब्लिस्टिंग एजेंट शरीर पर फफोले हो जाते हैं व्यक्ति अंधा हो जाता है जान भी जा सकती है रॉइट कंट्रोल एजेंट आंग, मूम, स्कीन, फेपड़े में जलन पैदा करते हैं सेरिया की केमिकल फैक्टरी पर इसरेली हमले की जानकारी अगर अमेरिका को थी और उसने इसे च्छिपाया तो अब इरान के पास कोई तर्क नहीं है कि वो केमिकल हत्यार बनानी की बात पबूल करें और इसरेल के खिलाब हमला बोलते हैं वैसे इस साल सेरिया में मौजूद इरान के समर्थन वाले आतंकी समूहों पर इसरेल ने 43 एर स्ट्राइक किये हैं सेरिया में इस से पहले इसरेल ने 1 अपरेल 2024 को दमिश्क में हमला किया था इस हमले में इरानी रिवरुशनेरी गार्ड के 7 सदस से और 6 सिरियाई नागरिक मारे गए थे इसरेल ने इस हमले में खुद के हाथ होने की बात से इनकार किया लेकिन इसरेल पर हमला कर दिया 300 जोन और मिसाईले दाग दी इसरेल दुनिया के उन देशों में से है जो किसी भी खत्रे को आने से पहले ही खत्व कर देता है इसके लिए उसे चाहे किसी देश के अंदर अपनी सेना ही क्यों न भेजनी पड़े इसरेल युद भले ही हमास के खिलाफ लड़ रहा है लेकिन ये समझना बहुत जरूरी है कि 11 महीनों की लड़ाई में अपने से किसी भी सतर पर तुलना के खाबल नहीं समझने वाले हमास का सफाया क्यों नहीं कर पाया है इसका जवाब पुरी दुनिया चांती है और वो ये है कि इसरेल के हर दुश्मन को इरान का समर्थन हासिल है इरान ये सालों से करता रहा है इरान मान कर चता है कि इसरेल का अस्तित्व अर्बों की जवीन पर खड़ा हुआ यहुदियों की घुस पैठ है यानि इसरेल का समूलनाश इरान का मकसद है इसके लिए वो यमन के होथी वी द्रोहियों को समर्थन करता है लिबनान के हिजबुला का भी समर्थन करता है यही हल सिरिया का है इरान सिरिया में उसके साथ है जो अमेरिका का विरोधी है इसरेल का दुश्मन है